हेलो दोस्तों, जो पहला कमेंट है वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग कमेंट है, तो आपका ध्यान होना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि ज्यादातर लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन जरूर होगा। यूजर का क्वेश्चन आ रहा है, कह रहे हैं भाई लास्ट तीन साल के अंदर मेरे जो स्मॉल कैप का पोर्टफोलियो उसने एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न दिए हैं, करीब करीब मैंने डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न अभी तक बना लिए हैं, तो मुझे क्या करना चाहिए, मुझे बेच करके निकल जाना चाहिए या फिर नहीं, आने वाले टाइम पे क्या हो सकता है। तो सर जो आपका क्वेश्चन है इसके अंदर चार फैक्टर आपको देखने को मिलेंगे। पहली चीज है रिस्क, दूसरा है टाइम, तीसरा है रीबैलेंस और चौथा है आपका विजन। फर्स्ट से शुरू करते हैं। अगर आप एक लो से मिड रिस्क के इन्वेस्टर हो, मतलब एक ऐसा इन्वेस्टर हो जहां पे आपने एक प्रॉपर पोर्टफोलियो डिवाइड करा हुआ है कि 40-50% लार्ज कैप में, 20-30% मिड कैप में, 10 से 20% 30% स्मॉल कैप में, तो उस केस के अंदर आपको यहां से थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। और प्रॉफिट बुकिंग क्या होती है, मैं आने वाला हूं इसके ऊपर, क्यों कह रहा हूं मैं ये चीज। देखो, आपके मन में ये क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ इस वजह से आया है क्योंकि मेरा ये मानना है आने वाले टाइम पे आपको पैसों की जरूरत पड़ सकती है और हो सकता है आप इतना रिस्क ना लेना चाहोगे जो मेरे रिटर्न बने हैं वो पूरी तरीके से वापस बैक टू जीरो हो जाए। क्या ये पॉसिबल है कि बैक टू जीरो हो जाए? मेरे हिसाब से ऐसा नहीं होगा। डेफिनेटली ये हो सकता है जो आपके डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न बने हुए हैं वो अप टू एटी परसेंट पे आकर के अटक जाए, लेकिन बैक टू जीरो होने के चांसेस कम हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, जब भी स्मॉल कैप की रैली हमने देखी है तो उसके अंदर जो करेक्शन आया है मैक्सिमम वो 50% तक का करेक्शन हमें देखने को मिला है। इससे ज्यादा करेक्ट स्मॉल कैप भी आपको होते हुए नहीं दिखते। तो अगर आपको ये लग रहा है कि मेरा ओवरऑल पैसा है वो चला जाएगा, तो ऐसा नहीं होने वाला। आपके मोटे मोटे तौर पे 80% के रिटर्न फिर भी रह ही जाएंगे अगर मार्केट गिर भी जाती है ऑल टाइम पे। सेकंड चीज टाइम। अगर आपका जो टाइम होराइजन है स्मॉल कैप कैटेगरी के लिए स्पेशली, क्योंकि वहां पर रिटर्न बहुत ज्यादा आए हैं, अगर आपका टाइम होराइजन पांच से दस साल के बीच में है, सिर्फ और सिर्फ तब जाकर के यहाँ पे INVEST करना, अदरवाइज यहाँ पे INVEST करने की जरूरत नहीं है। ऐसा मैं आपको क्यों कह रहा हूं, जैसे आपने खुद बताया कि डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न लास्ट दो से तीन साल के अंदर आपने कमा लिए हैं, तो एक बात बताओ मुझे, क्या म्यूचुअल फंड एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो आपको दो से तीन साल के अंदर डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न दे? इसका ये मतलब है फिफ्टी परसेंट सीएजीआर। बड़े से बड़ा इन्वेस्टर भी कंसिस्टेंसी के साथ फिफ्टी परसेंट सीएजीआर के रिटर्न नहीं निकाल पाता। इवन लेट राकेश झुनझुनवाला जी ने भी खुद बोला है कि अगर कोई ट्वेंटी परसेंट सीएजीआर से रिटर्न निकाल ले तो आप ये मान लो वो एक्सेप्शनली वेल कर रहा है मार्केट के अंदर। तो आपको ये भी समझना चाहिए कि अगर आपका टाइम होराइजन पांच से दस साल के आसपास है तब तो फिर भी उम्मीद है कि अगर मार्केट करेक्ट होती है, वापस चलती है, तो जो आपके रिटर्न है वो वापस से ऊपर चले जाएंगे। लेकिन अगर आपके पास उतना टाइम नहीं है तो डेफिनेटली आपको यहां से पैसे निकाल लेने चाहिए और जब वापस मार्केट गिरे तो यहाँ पे री INVEST करना चाहिए। फोर्थ, इस केस के अंदर आप रीबैलेंस भी कर सकते हो। रीबैलेंस क्या होता है, देखो जब आपका एक पोर्टफोलियो आपने डिसाइड किया कि भाई चालीस percent large cap, thirty percent small cap, twenty percent mid cap, और किसी भी रीजन से जो आपका मिड कैप या स्मॉल कैप का पैसा है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तरीके से बढ़ गया, इसको मैं स्किल नहीं बोल सकता, इसको हम बोल सकते हैं लक।
उस केस के अंदर आपको क्या करना चाहिए, आपके अपने पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करना चाहिए। मतलब स्मॉल कैप से थोड़ा पैसा निकाल करके लार्ज और मिड कैप के साइड शिफ्ट करना चाहिए, because market correct होती है तो सबसे ज्यादा स्मॉल कैप गिरते हैं और वो रिकवर भी एकदम से नहीं कर पाते, लेकिन उसी के साथ साथ मिड कैप और लार्ज कैप काफी तेजी से रिकवर कर पाते हैं, because वहां पे लिक्विडिटी इतनी होती है, वहां पे फंडामेंटल एनालिसिस करना आसान होता है। वहीं पे जो स्मॉल कैप के mutual funds होते हैं तो उसके अंदर स्मॉल कैप के stocks भी होते हैं, और स्मॉल कैप के जब stocks होते हैं तो वो चलते हैं लो इंटरेस्ट रेट एनवायरनमेंट में। जब मार्केट में पागलपन का Bull Run चलता होता है तब ज्यादातर केसेस में 3 से 4 साल तक स्मॉल कैप के जो म्यूचुअल फंड होते हैं वो रिटर्न नहीं देते एक बार जब Bull Run खत्म हो जाता है तो। और ये चीज देखी गई है। और अगर आपको भरोसा नहीं होगा स्मॉल कैप पे, जैसे मैंने बोला 8 से 10 साल के इन्वेस्टिंग टाइम, अगर आपके पास वो नहीं होगा तो जब आपके रिटर्न नहीं बनेंगे तो आप हो सकता है लॉस में भी बेच करके निकलो। ये बाकी सबके लिए जो इस समय पे चाहते हैं कि भाई मैं लमसम INVEST कर दूं स्मॉल कैप के अंदर, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी चाहिए कि अगर आपके पास टाइम होराइजन ज्यादा नहीं है तो आप नहीं कर पाओगे। और आपके लिए है कि 150% के रिटर्न बन चुके हैं तो आप रीबैलेंस कर सकते हो। फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज विजन, कि आप चाहते क्या हो अपने पोर्टफोलियो से। क्या आप एक हाई रिस्क पोर्टफोलियो बनाना चाहते हो या आप एक moderate to low risk portfolio बनाना चाहते हो। अगर आप एक हाई रिस्क पोर्टफोलियो बनाना चाहते हो विथ लॉन्ग टर्म होराइजन, तो उस केस के अंदर आपको रीबैलेंस करने की जरूरत नहीं है, उस केस के अंदर आपको प्रॉफिट बुक करने की जरूरत है। अब प्रॉफिट बुक और रीबैलेंस में क्या डिफरेंस आता है? रीबैलेंस का मतलब ये होता है कि आपको ये लगता है स्मॉल कैप ने बहुत सारे रिटर्न दे दिए, आपका मैक्सिमम पैसा वहां पर है, तो आपने रीबैलेंस कर दिया, थोड़ा पैसा निकाल करके मिड कैप और लार्ज कैप की साइड शिफ्ट कर दिया, और लेकिन आपका जो पैसा लगा हुआ है वो मार्केट में उसी लेवल पे लगा हुआ है जितना पहले लगा हुआ था। प्रॉफिट बुकिंग का सिंपल सा मतलब ये होता है कि अगर आपको एक एसेट काफी ज्यादा ओवर इन्फ्लेटेड दिखता है आपके हिसाब से, उस केस के अंदर आप ये बोलते हो भाई मैं 10 से 15% इस एसेट से प्रॉफिट बुक करता हूं ताकि जब मेरे को दोबारा बाजार के अंदर अपॉर्चुनिटी मिले तो मैं वापस री INVEST करूंगा। अब यहाँ पे भी एक कंफ्यूजन आती है, तो इसलिए दो चीज आपको समझनी है। प्रॉफिट बुकिंग का मतलब ये होता है कि अगर आपके 100 रुपए लगे हैं मार्केट के अंदर तो उसमें से 10 से 20 रुपए निकालना, तो आपके 80% पैसे हमेशा मार्केट के अंदर लगे होते हैं। और ज्यादातर लोगों का कमेंट भी यही आता है कि भाई अगर मार्केट गिर गई तो उस केस में क्या होगा, उस केस के अंदर जो आपके पास 20 रुपए पड़े थे 100 रुपए में से जो आपने प्रॉफिट बुक करे थे वो री INVEST होंगे। वहीं पे आपका क्वेश्चन ये आएगा भाई मार्केट भाग गई तो क्या होगा, तो आपके 80 रुपए तो है ही ना मेरे भाई, वो बढ़ते रहेंगे। तो क्या होता है जब भी आप मार्केट में INVEST करते हो तो रिस्क एडजस्टेड रिटर्न सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ना कि हाई रिस्क और हाई रिटर्न। मार्केट के अंदर सस्टेन वही करता है जो रिस्क एडजस्टेड रिटर्न अच्छे निकाल पाता है, ना कि जो हाई रिस्क लेकर के हाई रिटर्न ले वो। अगर आपको अभी तक ये वीडियो पसंद आ रही है, आपको एनालिसिस अच्छी लग रही है, तो मेरे भाई इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से। I know मुझे पता है आपने नहीं करा यार, कर दो यार, फ्री है आपके लिए यार, कितना मुश्किल काम है यार, कर दो।
चलते हैं आगे, चलते हैं अगले क्वेश्चन की साइड। आशुतोष जी का क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस पर आपका ध्यान होना चाहिए बिकॉज आपकी लाइफ के अंदर भी ये चीज कभी ना कभी आएगी और मेरे में भी आई है, तो मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको सजेस्ट करने की कोशिश करता हूँ। तो ये कह रहे हैं सपोज करो मेरा जो म्यूचुअल फंड है उसके अंदर मेरा कॉर्पस छह लाख रुपए के आसपास है और जो मेरा म्यूचुअल फंड है वो अंडर परफॉर्म कर रहा है लास्ट दो साल से, और ये कह रहे हैं कि क्या मुझे अब फंड को स्विच कर देना चाहिए। अगर मुझे फंड को स्विच करना है तो मुझे कैसे स्विच करना चाहिए? क्या मेरे को सारा का सारा पैसा निकाल करके एक लिक्विड फंड में डालना चाहिए और वहां पे एसडब्ल्यूपी करनी चाहिए, या फिर और उसी के साथ साथ अगर मैं एसडब्ल्यूपी करता हूं तो मेरे को एक से दो साल लग जाएंगे पूरा पूरा पैसा घुमा करके दूसरे म्यूचुअल फंड डालने, दूसरे म्यूचुअल फंड में डालने में। उसी के साथ साथ क्या इससे मेरी कंपाउंडिंग इफेक्ट होगी या फिर नहीं होगी? दूसरी चीज, ये तो छोटा पैसा है, अगर मेरे पास बीस से तीस लाख रुपए होता तो ये पॉसिबल नहीं है कि मैं बहुत तेजी से इतना बड़े पैसे को चेंज कर पाऊं। तो क्या करना चाहिए बेसिकली, मोटे मोटे तौर पे इनका ये क्वेश्चन है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है और मैंने अपनी लाइफ में बहुत बार ये चीजें फेस करी हैं, तो मैं आपको ये बताता हूँ मैंने कैसे डील करा इस चीज से। सबसे पहली चीज, क्या इससे कंपाउंडिंग हर्ट होगी? यस, इससे कंपाउंडिंग हर्ट होगी। कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है? मान लो आपने एक म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा डाला और उस फंड ने आपको ऑन एन एवरेज सात परसेंट के सीएजीआर से रिटर्न दिए या फिर छह परसेंट के सीएजीआर से दो, दो महीने, दो साल तक रिटर्न दिए, तो उस केस के अंदर आपने ऑन एन एवरेज इंडेक्स को बीट नहीं करा, आपने अंडर परफॉर्म करा और इसी के साथ साथ आपने एफडी के रेट भी नहीं बीट करा और इन्फ्लेशन एडजस्टेड रिटर्न जिस वजह से हम म्यूचुअल फंड में आते हैं वो भी आपके नहीं बने, तो कंपाउंडिंग तो हर्ट हो गई। इवन आपने INVEST करा हुआ है उसके बावजूद कंपाउंड नहीं करा आपका पैसा, तो सबसे पहला तो सबसे पहला परसेप्शन कि भाई म्यूचुअल फंड में पैसा डाल दिया तो कंपाउंडिंग मिल रही है, नहीं, अगर आपका पैसा नहीं बन रहा तो कंपाउंडिंग नहीं मिल रही है। सेकंड चीज, आपने ये पूछा कि अंडर परफॉर्म कर रहा है तो क्या मुझे स्विच कर देना चाहिए? जो ट्रेडिशनल वे और जो मैंने समझा है कि अगर कोई म्यूचुअल फंड दो साल तक अंडर परफॉर्म नहीं करता और अंडर परफॉर्मेंस हैवी मार्जिन है, हैवी मार्जिन से अंडर परफॉर्मेंस है, मतलब पंद्रह परसेंट से ज्यादा या इवन दस परसेंट से ज्यादा अंडर परफॉर्मेंस है अपने बेंचमार्क से, तो वहां से हमें एग्जिट कर जाना चाहिए और अपना म्यूचुअल फंड स्विच करना चाहिए। सेकंड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन जो आपका है इसके अंदर कि अगर मैंने स्विच कर दिया तो कैसे करना चाहिए, पूरा पैसा मेरे को निकाल के डाल देना चाहिए? नहीं, इस केस के अंदर आपको समझना पड़ेगा पोजीशन बिल्डिंग और एग्जिट करना। पोजीशन बिल्डिंग का मतलब ये होता है कि मान लो आपके आपके पास एक लाख रुपए हैं INVEST करने के लिए, उसमें उसको आपने चार इंस्टॉलमेंट में डिवाइड कर दिया और पच्चीस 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 हजार करके धीरे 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 पोजीशन बिल्ड करनी शुरू कर दी। पहले पच्चीस हजार डाले, फिर पच्चीस हजार और फिर पच्चीस हजार, जिससे आपका रिस्क मिटिगेट हो गया। अब जब हम एग्जिट करते हैं पोजीशन को तो इसी तरीके से करते हैं। अंडर परफॉर्मेंस है तो धीरे धीरे, मतलब उसको भी चार इंस्टॉलमेंट में आप डिवाइड कर सकते हो कि भाई इस महीने मैंने पच्चीस निकाल ली, अगले महीने फिर पच्चीस, फिर उसके बाद अगले महीने फिर पच्चीस, क्योंकि आपको सबसे पहले ये ढूंढना पड़ेगा कि अपॉर्चुनिटी कहां पर बनेगी। फोर्थ, क्या मुझे इसको डेट फंड में डाल करके रखना चाहिए? देखो मार्केट के अंदर भी ना अलग अलग सिचुएशंस होती हैं और मार्केट में हमेशा अपॉर्चुनिटी होती है।
क्या आपको वो अपॉर्चुनिटी मिल गई? अगर हाँ, तो आप डायरेक्ट निकाल करके कुछ पैसा लिक्विड फंड में डालो और चार इंस्टॉलमेंट में उठा करके उस म्यूचुअल फंड में आप डाल सकते हो जहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती है। इसका एक बेसिक एग्जांपल देता हूँ, इसका एक बेसिक एग्जांपल देता हूँ। करंट सिचुएशन के हिसाब से मुझे ये लगता है कि मुझे अपने पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करना चाहिए और मुझे फाइनेंस सेक्टर की साइड ज्यादा बुलिश होना चाहिए। तो मेरा जो एफएमसीजी वाला सेक्टर है, पहले मैं वहाँ से पैसे काट रहा हूँ। दूसरी चीज, जहाँ पे मैंने मोर देन हंड्रेड परसेंट के रिटर्न बना लिए, कुछ प्रॉफिट मैं वहाँ से बुक कर रहा हूँ। उसी के साथ साथ कुछ ऐसे स्टॉक्स जो मुझे लगता है कि भाई एक्स्ट्राऑर्डिनरी ग्रो कर चुके हैं, अब इससे आगे ग्रो करने के लिए इनको थोड़ा सा टाइम लगेगा, वहाँ से मैं पैसे काट रहा हूँ और सारा मिला करके ऐसी जगह कॉन्सेंट्रेट कर रहा हूँ जहाँ पे मुझे अंडर वैल्यूएशंस देखने को मिल रही है और मुझे पता है कि ये सेक्टर भी पिटा हुआ है लेकिन रिकवर कर जाएगा, ये स्टॉक अभी पिटा हुआ है रिकवर कर जाएगा। लेट सपोज उसका नाम SBI card है, ठीक है, तो मैं वहाँ पे उठा करके सारा का सारा पैसा डाल रहा हूँ। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो कि आपने उठा करके पहले लिक्विडेट करा अपनी ये पोजीशन को, उसको एक जगह पर ला करके रखी, तो धीरे धीरे करके आपने पोजीशन बिल्ड कर दी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या 20-30 लाख रुपए का पोजीशन है और अंडर परफॉर्मेंस है तो ये मुश्किल होने वाला है? नहीं, यहाँ पे भाई करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शन हो जाती है म्यूचुअल फंड में से और म्यूचुअल फंड को कोई फर्क नहीं पड़ता, तो 20-30 लाख रुपए तो एक्चुअली कोई मेजर इंपॉर्टेंट चीज है भी नहीं। आपको ये समझना है कि stock market के अंदर सिर्फ पैसा बनना चाहिए, कहाँ से बनेगा ये चीजें आपको ज्यादा नहीं सोचनी होती। काफी सारे लोग मैंने ये देखे हैं कि भाई अंडर परफॉर्मेंस हो रहा है, क्या मेरे को यहाँ से निकलना चाहिए या नहीं निकलना चाहिए? बिल्कुल निकलो ना यार, अगर कहीं और हमें अपॉर्चुनिटी दिख रही है तो हम वहाँ पर जाकर के INVEST करेंगे। कंपाउंडिंग बनेगी, यहाँ नहीं बनेगी कहीं और बन जाएगी। लॉस दिख रहा है यहाँ से निकलो कहीं और INVEST करो। तो कंपाउंडिंग बनने से मतलब है, पैसा बनने से मतलब है, जहाँ पे INVEST किया जरूरी नहीं है वहीं से बनाना है, कहीं से भी उठ करके पैसा बनना चाहिए। एक बार पैसा बन गया वही मैटर करता है। अच्छी जगह से बने, penny stock, penny mutual funds, micro cap में बहुत ज्यादा पोजीशन बिल्ड नहीं करनी होती और इस तरीके से आपको इसको मैनेज करना चाहिए। अगर आप 20-30 लाख रुपए के अंदर ये सोचो ये ह्यूज अमाउंट है, तो गलती से जो पोर्टफोलियो साइज हो 5 से 10 करोड़ के आसपास का हो गया तो, तो आप मैनेज ही नहीं कर पाओगे, ये भी तो दिक्कत है। तो इसीलिए 20-30 लाख रुपए कोई बड़ा पोर्टफोलियो नहीं है, चर्न आपको करना पड़ेगा अगर आपका पोर्टफोलियो अंडर परफॉर्म कर रहा है तो। अपॉर्चुनिटी आपको ढूंढनी पड़ेगी कि मार्केट में अपॉर्चुनिटी कहाँ है। ऑल टाइम हाई की मार्केट के अंदर भी अपॉर्चुनिटी मिलती है। जैसे आज से एक डेढ़ महीने पहले तक आपको बैंक निफ्टी में हैवी अपॉर्चुनिटी दिखती थी, आज हो सकता है थोड़ी कम दिखती है, लेकिन इसके अलावा कोई दूसरा सेक्टर मिल जाएगा जो मैं ढूंढ रहा हूँ, अगर मेरे को मिलेगा तो मैं आपके साथ डेफिनेटली शेयर करूँगा सर। अभी मुझे पता है कमेंट टाइप करना शुरू कर दिया लोगों ने कि भाई आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, बने रहो, पैसा बनेगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर जैसी कोई चीज नहीं होती। अगर आप एक साल से ज्यादा इन्वेस्टेड हो तो भाई आप ऑलरेडी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, आपका पैसा नहीं बन रहा, ये सच्चाई है, तो पोर्टफोलियो चेंज करना चाहिए और इसमें कोई हर्ज नहीं है। कंपाउंडिंग का सिंपल मतलब है आपका पैसा बड़ा होना चाहिए, बढ़ते रहना चाहिए, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिलना चाहिए, चाहे वो म्यूचुअल फंड ए से मिले या म्यूचुअल फंड बी से।
चेंज करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। रठेन दुराई जी का कमेंट आ रहा है, I hope मैंने आपका नाम सही से प्रोनाउंस किया, नहीं किया तो I am so sorry sir. ये कह रहे हैं भाई एक सजेशन चाहिए, क्या चैट जीपीटी से पोर्टफोलियो प्रोफाइल क्रिएट करा सकते हैं म्यूचुअल फंड मार्केट की? भाई चैट जीपीटी से पोर्टफोलियो कैसे क्रिएट कर सकते हो? पहली चीज, अगर आप चैट जीपीटी का फ्री वर्जन यूज कर रहे हो तो लास्ट टाइम जब मैंने यूज किया था 2021 उसकी कट ऑफ डेट थी। दूसरी चीज, अगर आप को पायलट से मतलब चैट जीपीटी के साथ इंटीग्रेट किया है माइक्रोसॉफ्ट ने, उससे बनाने की कोशिश करोगे तो जो को पायलट है वो कहाँ से अपना डेटा उठाता है? वो अपना डेटा उठाता है न्यूज पॉइंट से, चार पांच न्यूज को पढ़ता है, उसके बेसिस पे फिल्टर आउट करके डेटा दे देता है। तो मेरे हिसाब से तो नहीं निकालना चाहिए, उसका कोई सेंस नहीं बनता कि पोर्टफोलियो आप वहां से निकालो। आपको पोर्टफोलियो समझना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपका पोर्टफोलियो अंडर परफॉर्म कर रहा होगा तो फिर क्या। और जो चैट जीपीटी है ना, या इस समय पे जनरेटिव एआईज हैं जितने भी हमारे, को पायलट की बात करते हैं, ये सारा का सारा डेटा इंटरनेट से स्क्रैप करके निकालते हैं, ठीक है, ढूंढ ढूंढ के निकालते हैं, उनका खुद का कोई इन दिमाग नहीं होता। अगर ज्यादातर लोगों ने ये बोल दिया कि भाई क्वांट बहुत अच्छा म्यूचुअल फंड है, तो वो आपको क्वांट दिखा देगा, वो ये नहीं देखेगा कि भाई पोर्टफोलियो कैसा है, वो ये सारी चीजें एनालाइज नहीं करता, इतना स्मार्ट नहीं है। तो एआई के थ्रू तो मत ही जाओ, अपना दिमाग जरूर लगाओ, पैसा आपके दिमाग से ही बनेगा। एआई इतना स्मार्ट नहीं है कि वो आपके लिए अभी ये चीज कर पाए एटलीस्ट। सार्थक जी का सार्थक जी का कमेंट है, कह रहे हैं कि भाई मुझे इस पे क्वांट टेक फंड के अंदर INVEST करना चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि अल्फा काफी ज्यादा अच्छा है। सर देखो, क्वांट टेक फंड क्या है, वो एक टेक्नोलॉजी फंड है, राइट। टेक्नोलॉजी के अंदर क्या लगता है आपको पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में? हाँ बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है, लेकिन क्या नेक्स्ट चार पांच साल के अंदर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पैसा बनेगा? ये मुझे नहीं लगता मेरे भाई। मेरे हिसाब से टेक फंड अच्छे फंड है, सेक्टोरल फंड है उसके अंदर, तो आप करना चाहो तो डेफिनेटली कर सकते हो, बट इससे बहुत ज्यादा उम्मीदें मत लगाना। और ये जो सेक्टर ही अंडर परफॉर्म करेगा तो क्वांट हो या कोई और, वो अंडर परफॉर्मेंस दिखाएगा, राइट। तो आपको लगता है एक स्विंग लेना है उस हिसाब से सही है, बट अगर आपको लगता है लॉन्ग टर्म में बीस पच्चीस परसेंट के सीएजीआर मिलेंगे जो अभी आपको दिख रहे होंगे, नहीं, ऐसा नहीं मिलने वाला। तो टेक फंड के अंदर बहुत ज्यादा बुलिश होने की जरूरत नहीं है। सो ये कुछ क्वेश्चन थे जो मुझे आज की वीडियो के अंदर लेने थे। I know question कम थे, लेकिन मेरे ख्याल से इससे आपको सीखने को काफी कुछ मिला होगा, क्योंकि इन डेप्थ हमने बात करी इस बारे में। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.